मैनिफेस्टो में पाँच बड़े आइडिया हैं हमारा हाथ का सिंबल है और पाँच हमारे में थीम्स हैं सबसे पहला थीम नयाय का थीम प्रदान मंत्री ने कहा कि 15 लाक रुपए हर बैंक अकाउंट में डालेंगे और वो जूट था पुरा देश जानता है कि वो जूट था हमने उनकी बात पकड़ी और मैंने मैनिफेस्टो कमेटी से पूछा और कहा कि सच्चाई निकालके हमें दीजिए हिंदुस्तान के गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में सच मुच हिंदुस्तान की सरकार कितना पैस पैसा डाल सकती है कि और एक नंबर दिया उन्होंने मुझे कि 72,000 रुपए हर साल कि गरीबी परवार कि 72,000 कि पड़े दो मुद्दे हैं रोजगार और किसान कि देश में युवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा है नरेंद्र मोदी ने 2 करोड की बात की जूट मैंने इस मामले में भी मैनेफेस्टो कमिटी से कहा मुझे आप सचाई बताईए सचाई किया है दो करोड नहीं किया जा सकते तो आप मुझे बताईए सचाई किया है मैं सचाई बोलना चाहता हूं और सचाई बड़ी क्लियर है 22,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 ग्राम पंचायतों में रोजगार देदी कि आज पूरा देश जानता है कि मन्रेगा ने हिंदुस्तान की कितनी मदद की तो हम मन्रेगा के 150 दिन गैरंटी करना चाहते हैं एक सो से अब हम 150 दिन गैरंटी करना चाहते हैं तो किसानों के लिए हमने दो चीजें बड़ी चीजें सूची है एक कि एक सेपरेट किसान बजट होना चाहिए जैसे रेलवे बजट होता था किसानों का एक separate budget होना चाहिए हिंदुस्तान के किसान को मालम होना चाहिए कि उसको कितना पैसा दिया जा रहा है उसकी MSP कितनी बढ़ाई जाएगी सब उसके सामने होना चाहिए दूद का दूद, पानी का पानी होना चाहिए तो यह हमारा पहला step और दूसरा एतिहासिक step मेहुल चौक्सी जैसे लोग नीरव मोधी जैसे लोग चोरी करके बैंक का पैसा लेकर भाग जाते हैं मगर जो हमारे किसान है इमानदार लोग वो जब बैंक लोन लेते हैं अगर वो पैसा वापिस नहीं दे पाते है तो उनको जेल में डाल दिया जाता है क्रिमिनल ओफेंस माना जाता है हमने ने लिया है कि उसको अब हम क्रिमिनल ओफेंस ना माने अगर किसान करजा ना दे पाए तो वो क्रिमिनल ओफेंस ना हो वो सिविल ओफेंस हो जीडीपी का 6 प्रतिशत पैसा छे प्रतिशत पैसा हिंदुस्तान के शिक्षा में दिया जाए युनिवर्सिटीज, कॉलेज़, IITs, IIM हमारे जो बहतर सबसे टॉप क्वालिटी के इंस्टिटूशन है हम उनको सब जगे, सब लोगों के लिए एक्सेसिबल बनाना चाहते है हेल्थ केर में सरकार एक स्कीम लाई है बेसिकली स्कीम का लक्ष हिंदुस्तान की जनता से पैसा लेकर 10-15 उद्योग पतियों को इंशॉरंस के माधियम से उनके जेव में पैसा डालना है तो हम इंशॉरंस ब्राइविट इंशॉरंस बेस्ट हेल्थ केर पर भरोसा नहीं करते हैं हम सरकारी हस्पाणों को ब notation को पब्लिक हेल्थ को मद्बूत करने का काम करेंगे और हमारा फोकस होगा कि गरीब से गरीब व्यक्ति को हाई क्वालिटी हस्पाताल की एक्सेस हो हाई क्वालिटी इलाज की एक्सेस हो